नमस्कार मित्रों, मैं हूं तांत्रिक चंदन शास्त्री। आप सभी को मेरे Tantra Mantra Tone Totke चैनल में हार्दिक स्वागत है। आशा और उम्मीद करता हूं कि ईश्वर की कृपा से आप सभी अच्छे होंगे। माता भगवती की कृपा आप सभी पर बने रहे। आज मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूं, भृंगराज से अभी कर लो वशीकरण, लड़की आपके प्यार में दीवानी होकर के रहेगी। भृंगराज से अगर आप वशीकरण अगर अभी करते हैं तो लड़की तुरंत जो है आपका प्यार में वशीभूत हो जाएगी और आपका प्यार में वशीकरण हो जाएगी और आपके मोहब्बत में वो पूरी तरह से तड़पने लगेगी, आपके प्यार के बिना नहीं रह पाएगी। आखिर भृंगराज है क्या, भृंगराज कहां पर मिलती है, किस जगह पर मिलती है, मैं सारे कुछ आपको इस विस्तार पूर्वक इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। आप भृंगराज के द्वारा बहुत ही प्रचंड और शक्तिशाली और पावरफुल वशीकरण क्रिया कर सकते हैं। वशीकरण टोटके को आजमा करके आप जीवन भर के लिए उसे आप जीवन साथी बना सकते हैं। ये कहां मिलती है, किस जगह पर मिलती है और कैसे इसको वशीकरण करना है, इसकी सारे विधि मैं आपको बताने जा रहा हूं। आप मेरे वीडियो पर आखिरी तक बने रहे। वीडियो यदि आपको अच्छा लगे तो एक लाइक अवश्य कीजिएगा और कमेंट बॉक्स पर जाकर के जय मां चामुंडा जरूर लिखे, ताकि माता चामुंडा की कृपा आपके ऊपर सदा के लिए बनी रहे। मित्रों, भृंगराज एक ऐसी पौधा है, उस पौधे को कई नामों से जाना जाता है। कोई उसे केस किंग के नाम से भी जानते हैं, कोई भृंगराज के नाम से भी जानते हैं, कोई और कुछ नाम से जानते हैं, लेकिन वो पौधे मैं आपको दिखा दूंगा वो कैसे होता है। ये पौधा जो है बहुत इसकी काम है। अगर आपके बाल अगर सफेद हो रहा है या बाल आपका उड़ रहा है, आपके बाल में कमजोरी आ रही है, तो इस पत्ते को पीस करके अगर आप बाल में लगाते हैं तो बाल में निखार पैदा होगी, सुंदरता पैदा होगी और उसके साथ साथ में बालों में मजबूती आएगी। अगर आपको किसी प्रकार से उंगली कट गया या कहीं भी आपको किसी प्रकार से लोहा, लक्कड़, कैंची, छुरी से अगर आपको किसी प्रकार का कट छट गया तो इस पत्ता को पीस करके अगर आप वहां लगा लेते हैं तो आपको इंजेक्शन लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, टेटनेस का इंजेक्शन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके अंदर भी इतना एंटी सेप्टिक का जो है पावर है। तो इसीलिए आपको भृंगराज का जो पौधा होता है, हमारे Tantra Mantra Tone Totke में भृंगराज का बहुत ही इंपॉर्टेंस रोल रहता है और बहुत ही कारगर वशीकरण होती है इसके द्वारा।
ये चीज अक्सर जो है आपको कहीं भी समुंदर है या नदी है या तालाब है, उसकी रेत में आपको ये पौधा हमेशा देखने को मिलती है। उसमें एक फूल भी रहता है और पौधे का पत्ता को आप देख लीजिएगा, हम आपको डिस्प्ले में दे दूंगा। तो इसको आपको जो है खाली तलाश करके रखना, ये Bhringraj की पौधा है कहां पर, तलाश कर लीजिएगा। उसके बाद करना क्या है, बहुत ही अति शक्तिशाली वशीकरण होगी। ये वशीकरण का कोई काट नहीं है, इस वशीकरण का कोई तोड़ नहीं है। आपको कोई भी तांत्रिक मांत्रिक के पास अगर लड़की के घर वाला जाता है, उसको ठीक करवाने के लिए आता है, तो फिर भी उसको काट नहीं हो पाएगी, क्योंकि उस क्रिया को सिर्फ आप जानते हैं। लेकिन इस बात को पूरी तरह से गुप्त रखे, किसी को बताना नहीं है और आपको इस क्रिया को करना है। तो इस चीज को लाना होगा आपको शुक्रवार के दिन में। शुक्रवार के दिन में आपको Bhringraj का पौधा सुबह सुबह नहा धो करके ब्रह्म मुहूर्त में सूर्य उदय से पहले आपको उस पौधे को, जड़ को पूरा कबाड़ करके ले आइएगा। उस पौधे को कबाड़ करके ले आने के बाद उसको आप घर में प्रेम से अच्छे पूजा पाठ के जगह में आप रख लीजिएगा। रखने के बाद में रात के समय में आपको क्या करना है, सात पीस लाल जवा फूल लेना है, जिसको हम लोग उड़हुल का भी फूल बोलते हैं। अगर उड़हुल का फूल अगर आप नहीं जानते हैं या जवा फूल नहीं जानते हैं तो आप गूगल में सर्च कर लीजिएगा जवा फूल कैसा होता है, उड़हुल का फूल कैसा होता है। आपको सात सौ उड़हुल का फूल लेना है। रात के समय में ग्यारह बजे के बाद बिना शोरगुल जहां पर ना हो वहां पर आपको पूजा पाठ के स्थान पर बैठ जाना है और अपने इष्ट देवी देवता के नाम पर, आपका जो भी देवी देवता है उनके नाम पर आपको दो अगरबत्ती और सामने में घी का दीपक जला दीजिएगा। और जला करके वो Bhringraj पौधे के में जो जितने पत्ते हैं, जितने पत्ते हैं, चाहे वो पचास पत्ता हो या सौ पत्ता हो या आपको बीस पत्ता हो, जितने भी पत्ता है उस पत्ता के ऊपर में जमीन पे रख करके उस पत्ता के ऊपर में किसी भी लड़की या किसी भी स्त्री का जिसको आप वशीकरण करना चाहते हैं उसके नाम लाल रंग का मार्कर कलम से उस पत्ते के ऊपर में लिख दीजिए, सारे पत्ते के ऊपर में, और सामने में रख दीजिए एक लाल कपड़े बिछा करके, उसके ऊपर Bhringraj की पौधा को रख दीजिए और एक फूल हाथ में लीजिएगा और हाथ में लेकर के आपको इस मंत्र को बोलना है, कम से कम सात बार करके बोलना है और उस फूल को Bhringraj पौधे के ऊपर चढ़ाना है। सात बार मंत्र ये बोलना है, ओम कामाख्या भैरवी अमुकी मामा वश्यम वश्यम कुरकुर स्वाहा। ओम कामाख्या भैरवी अमुकी मामा वश्यम वश्यम कुरकुर स्वाहा। ओम कामाख्या भैरवी अमुकी मामा वश्यम वश्यम कुरकुर स्वाहा। इस मंत्र को आपको 108 बार बोल देने से ही Bhringraj पौधा पूरी तरह से ताकतवर हो जाती है और शक्तिशाली हो जाएगी और उसके अंदर में इतनी शक्ति हो जाएगी कि प्रकृति की शक्ति के साथ में मिल करके आप जिस लड़की को चाहते हैं उस लड़की का अमुक के जगह में नाम लेकर के जाप कर लीजिएगा। उसके बाद Bhringraj का पौधा के ऊपर में वही लाल जवा फूल सात बार करके बोल कर किसी मंत्र से बोल करके एक एक टो करके फूल उसमें चढ़ा दीजिएगा। चढ़ा करके लाल कपड़ा बिछा करके आपको वही रख देना है और रात में आपको सो जाना है। सुबह सुबह नहा धो करके आपको जो है उसी कपड़ा में Bhringraj पौधे को लपेट करके, पूरी तरह से लपेट करके आपको चले जाना है किसी तालाब, किसी नदी या किसी समुंदर में, जहां भी साफ पानी हो, गंदा पानी में नहीं, साफ पानी में जाकर के आपको हाथ में, दोनों हाथ में उसको रख करके फिर से जो है आप इस शब्द को बोलिएगा, ओम कामाख्या भैरवी अमुकी माम अवश्यम वश्यम कुरु कुरु स्वाहा। ओम कामाख्या भैरवी अमुकी माम अवश्यम वश्यम कुरु कुरु स्वाहा। इसको सात बार बोल करके उसी पानी में प्रवाह कर दीजिएगा और पीछे मुड़ के मत देखिएगा, सीधे घर वापस आ जाइएगा। बस ये छोटा सा क्रिया आप करिए, Bhringraj पौधे के द्वारा वशीकरण आपको होगी। आप जिस स्त्री को चाहेंगे, जिस लड़की को चाहेंगे, वो आपके मोहब्बत में दीवानी हो जाएगी। एकदम पल भर के लिए आपको ये काम हो जाएगा। आप इसे अवश्य प्रयोग करें। इसी आशा और उम्मीद के साथ फिलहाल मैं आपसे विदा लेता हूं। हर हर महादेव, जय श्री महाकाल, जय माता तारा।